हाई स्वागत करती हूँ आपके प्यारी से चैनल में जहां पे आप लोग समझ सकते हैं केमिस्ट्री को बिल्कुल ही असान सी भाषा में तो जैसे आप सभी का डिमांड था कि माम हमें और्गानिक केमिस्ट्री में कुछ प्रॉब्लम फेस हो रही है तो आप प्लीज हमें और्गानिक केमिस्ट्री के ऊपर एक पूरा थोड़ा सो हमें डीटेल्ड वीडियो दे दीजे तो हमने यही स्टार्ट करना है तो आज का जो वीडियो होने वाला है वो क्लास 10, 11, 12 सभी के लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज मैं आपको और्गानि केमिस्ट्री जो है हमारी और्गानिक केमिस्ट्री में हम लोग स्टडी किसका करते हैं हम लोग स्टडी करते हैं कार्बन कंपांट्स की ऐसे कंपांट्स जिनमें जो कार्बन है वो एक प्राइम एलिमेंट है एक बहुत ही एहम रोल जो है वो निभा रहा है अब जबी हम ल यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं hydrocarbons की basically हम लोग यहाँ किसकी बात कर रहे है hydrocarbons की अब hydrocarbons क्या है देखिए नाम से ही suggested है hydrocarbon जब यह ब हाइड्रो पोल रहे हैं आपके दिमाग में एक element आएगा hydrogen और carbon तो हमें पता ही है तो ऐसा कोई भी compound जिसमें hydrogen और carbon दोनों ही included हों उसे हम लोग बोल देते हैं एक hydrocarbon जिसके common example सभी को पता है methane आप लोग बहुत बात सुनते हो पढ़ते हो लिखते हो methane is CH4 आपको पता है अब यह जो methane है CH4 आप ध्यान से देखिए यहाँ पे आपको कौन से दो elements दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे carbon भी है यहाँ पे hydrogen भी है तो इसलिए methane एक hydrocarbon है तो अभी आपको एक चीज तो बहुत अच्छे से clear हो गई होगी होगी कि हम लोग hydrocarbon किसे कहेंग hydrocarbon हमारा वो organic compound है जिसमें carbon और hydrogen दोनों ही elements जो है वो involved रहते हैं सो basically यह जो हमारा organic chemistry है organic chemistry में हम लोग hydrocarbons की study कर रहे हैं ऐसे compounds की study कर रहे हैं जिसमें carbon भी है जिसमें hydrogen भी है इसके लावा जो हमारे organic compounds है organic compounds यहां पर हमने दो elements के नाम तो बारबर सुन लिया hydrogen और carbon अब इसके इलावा ऐसे और कौन element है जो कि organic compounds में बहुत ही जादा important role जो है वो निभाते है hydrogen और carbon के इलावा जो organic compounds है इसमें oxygen element भी बहुत जादे involved रहता है इसमें nitrogen भी involved रहता है so we have other organic compounds जिसमें carbon और hydrogen के इलावा एक जो हम रोल निभा रही है जो elements वो है oxygen and nitrogen इनके भी बहुत सारे जो organic compounds है वो पॉपिलर है अब इस वीडियो में जैसे-जैसे हम लोग आगे बढ़ेंगे आपको इसके जानकारी जो है वो आगे से आगे मिलती जाएगी so अभी दिमाद में एक चीज़ को clear हुए ना कि organic chemistry में हम लोग क्या पढ़ते हैं organic chemistry में हम लोग पढ़ते हैं carbon compounds के बारे में carbon compounds का एक बहुत एहन हिस्सा है hydrocarbons hydrogen compounds को बोलते हैं जिसमें carbon और hydrogen दोनों हो इसके इलावा जो हमारे organic compounds होते हैं organic compounds में carbon और hydrogen के इलावा oxygen और nitrogen जैसे elements जो है यह भी बहुत ही prime role जो है वो play कर रहे हैं तो यहां तक एक हमें basic सा structure पता चल जाता है तो हम ऐसे compounds के बारे में पढ़ेंगे जिसमें carbon भी है hydrogen भी है nitrogen भी है oxygen भी है ऐसे compounds के बारे में तो अभी सबसे पहले हम लोग simplest hydrocarbons की बात करते हैं simplest carbon compounds की बात करते हैं hydrocarbons की सबसे जो simple हमारे पास carbon compounds हैं वो कौन से हैं? hydro-carbons अब hydro-carbons को भी फर्दर जो है तीन main categories में divide कर रखा है क्या है ये categories? alkenes alkenes and alkynes अब हमने पढ़ा ना कि carbon compounds जो है hydro-carbons उसमें एक बहुत ही important चीज है जो हमारे hydro-carbons है उन्हें further divide करा हुआ है categorize किया हुआ है तीन parts में alkenes alkenes and alkynes अब आपके class 10 से आपको इतना तो पता ही है कि जो carbon है इसका atomic number है 6 अगर इसका atomic number 6 है तो मतलब इसमें electrons भी कितने होने वाले है 6 अगर इसमें 6 electrons है तो as per the Lewis structure ये तो सभी को पता है that carbon के surrounding में हम लोग 4 dots लगाते हैं क्योंकि carbon का electronic configuration क्या हो गया 2, 4 इसके outermost shell में 4 electrons है तो carbon के surrounding में हम लोग 4 dots लगाकर इसका Lewis structure बताते हैं और ये जो 4 dots है हमें ये बता रही है that carbon can make 4 covalent bonds कि जो carbon है ये 4 covalent bonds बना सकता है मतलब कि जो हमारा carbon है carbon is tetravalent carbon क्या है tetravalent tetra का means क्या रहता है 4 और valent represent कर रहा है valency को मतलब carbon की valency क्या है 4 it can make 4 covalent bonds carbon जो है electron को share करके electron sharing पे जो bond बनती है उसे हम लोग बोलते हैं covalent bond the bond that is formed by the mutual sharing of two electrons अगर आपको ये clear नहीं है कि covalent bond क्या है आप मुझे comment box में बता सकते है और covalent bond पिक special आप लोगों के लिए जो वीडियो है वो मैं बना दूँगी तो चलिए अब इनेक्स देखो यहाँ पे क्या है हमारे पास carbon के पास कितने electrons है out of most shell में 4 अगर इसके पास out of most shell में 4 electrons है मतलब carbon 4 covalent bond बना सकता है carbon क्या है tetravalent अब यहाँ से carbon की 2 properties और है जो कि हम लोग class 10 में बढ़ते हैं class 10 में हमारे पास यहाँ पेक बहुत important topic है related to the unique properties of carbon carbon की कुछ unique properties है क्या है यह unique properties सबसे पहली property जो unique है इसकी the unique property of carbon एक unique property इसकी क्या है catenation एक unique property क्या है catenation catenation का मतलब रहता है self linking catenation का मतलब क्या रहता है self linking कि जो carbon है अपने ही जैसे और carbon elements के साथ carbon के combine करके बड़ी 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 चेंज बना सकता है जैसे हमें पता है ना कि एक carbon atom चार बॉंड्स बनाएगा अब carbon अपने ही जैसे carbon के साथ combine कर सकता है जो कि फर्दर और बॉंड बना सकता है अब जितने carbon को combine करते जाएंगे वो उतनी उतनी bonds जो है वो फर्दर बनाता जाएगा अब आप देखो ये चीज तो never ending है जितना मर्जी compound बड़ा कर लो आप इसकी बहुत अच्छी example है हमाली body का DNA वो भी एक और organic compound है carbon compound है और carbon की catenation की वज़ह से ही जो लंबे लंबे giant compounds जो है वो exist करते है जो ये एक बहुत अच्छी बहुत ही unique property है carbon की catenation अब ये मैं आपको क्यों बता रही हूँ कि अगर आपको ये hydrocarbon समझने है न alkene, alkene and alkyne इसका key element कौन है carbon अगर carbon की element है तो उसकी unique properties को हम लोग कभी छोड़ी नहीं सकते है एक property हमने इसकी देख ली कि ये tetravalent है चार bonds बनाता है और दूसरी इसकी unique property क्या हो गई catenation, catenation है self linking कि carbon अपने ही जैसे और atoms के साथ further and further combine करके giant compounds जो है वो बना सकता है तो इसकी ये tetravalency के कारण इसकी self linking के कारण ये बड़े बड़े compound बना रहा है एक और इसकी unique property क्या है ability to make multiple bonds कि जो carbon है वो multiple bonds भी बना सकता है मतलब अब हमें पता है carbon catenation करेगा, मानलो मेरे पास ये दो carbon के मैंने सभी के case में ये 2-2 carbon के atoms दे दिये अब ये catenation दिखा सकता है, मतलब carbon-carbon के साथ combine कर सकता है ये हमें पता है अब δूसरा ये हो गया, it has the ability to make multiple bond ये multiple bonds बना सकता है मतलब कार्बन कार्बन के साथ हो सकता है एक बॉंड से जुड़ा हो हो सकता है कार्बन कार्बन के साथ दो बॉंड से जुड़ा हो हो सकता है कार्बन कार्बन के साथ तीन बॉंड से जुड़ा हो तो होगे न मैल्टिपल बॉंड Carbon-Carbon में एक bond भी exist कर सकती है Carbon-Carbon में दो bonds भी exist कर सकती है Carbon-Carbon में तीन covenant bonds भी जो हैं वो exist कर सकती है और इसी हिसाब से जो हमारा hydrocarbon है वो divide हो जाता है alken, alken और alkyne में अगर Carbon-Carbon में single bond है otherwise bonds पूरी कर दो एक ही इनकी बनी हुई है इसको तीन और बनानी है इस Carbon की चार bonds होगे इसी तरह से इस Carbon की चार bonds होगे यहाँ पर दो बनी है दो और बनाएगा दो बनी है दो और बनाएगा तीन है एक और बनाएगा तीन है एक और बनाएगा चार-चार bonds पूरी करनी है तो वही है अगर कार्बन कार्बन में सिंगल बॉंड है तो अलकेन कार्बन कार्बन में डबल बॉंड है तो अलकीन कार्बन कार्बन में ट्रिपल बॉंड है तो अलकाइन अब समझ रहा है कि यह अलकेन, अलकीन, अलकाइन जो नाम है यह कहां से आए ये आए हैं कि carbon carbon में कितनी bonds जो हैं वो exist कर रही है एक bond के लिए लगा in, दो bonds के लिए लगा in, तीन bonds के लिए लगा in ये चीज़ याद रखनी बहुत ही ज़ादा important है और अभी हमने कुछ देर पहले नाम लिया था ना mythane लिया था ना ये नाम methane एन लगा हुआ है अगर एन लगा है तो ये इस बात को represent कर रहा है कि जितने भी उसमें carbon है वो single bonds exist कर रही है उसमें वहाँ पे double bonds जो है वो नहीं होगे अब ये myth कहां से आया ये चीज़े बहुत साथा important है ये decide करता है हमारा word root अगर आपको इसे note करना है तो note कर लीजिए वीडियो को pause करके और फिर मैं आपको आगे बताती हूँ ये myth नाम कहां से आया तो चलिए अभी देखते हैं कि ये हमारे पास myth नाम कैसे है तो यहां में आपको याद रखना है that number of carbon atoms के according यहां पे आता है word root की मतलब हमको एक specified जो नाम है वो यूज करते हैं और इस चीज़ को बोला जाता है आयूपिक नोमन क्लेचर आयूपिक का फूल फॉर्म है International Union of Pure and Applied Chemistry International Union of Pure and Applied Chemistry इसका नोमन क्लेचर नोमन क्लेचर का मतलब होता है नाम करन नाम करन की हम लोग किसी चीज़ का नाम कैसे करेंगे अब देखो जैसे यहां पर मैं आपके common example देती हूँ यहां पर biology में भी पढ़ते हैं लोग रोज की बात करते हैं गुलाब Hindi में उसका नाम कुछ और है English में नाम कुछ और है अगर इसी तरह है कि जो language differences है हमारी science में आने शुरू हो जाए तो बहुत जादा गड़बड़ी हो सकती है In the sense कि जो scientist है वो तो किसी भी region से, किसी भी देश से, किसी भी भाशा के हो सकते हैं तो इसलिए science में, chemistry में उनकी भाशा एक कर दी IUPAC nomenclature के अंडर IUPAC nomenclature के अंडर हम लोग अगर किसी chemical का नाम लेते हैं तो सभी को understood है कि उसका formula क्या होगा Despite of the fact कि कोई भी chemist जो है वो किस region से belong कर रहा है उसे कौन सी language आती है या नहीं आती है So मतलब यह जो IUPAC nomenclature है ना इसका मतलब language से फिर as it is लेना देना कोई नहीं है फिर कोई भी chemist हो चाहे वो India से हो, अमारिका से हो, England से हो, France से हो, German से हो उसकी भाषा कुछ भी हो लेकिन जब एक किसी chemical का नाम लिया जाएगा Like for example, if I say Tutanoic Acid, Oxalic Acid ठीक है या फिर मैं कोई और नाम बोलू Propanol बोलू ठीक है मैं कुछ भी भोलू जब हम एक नाम लेंगे, as per the IUPAC nomenclature, वो हर एक chemist को player होगा और ये IUPAC nomenclature सीखने का सबसे पहला step यही है that as per the number of carbon atom, कुछ specific नाम दिया जाता है, जो उसका word root है ये आना बहुत ही ज़ादा जरूरी है तो देखिए, अगर हमारे पास एक carbon atom हो, तो उसके लिए हम लोग use करेंगे myth अब यहाँ से आपको आपके question का answer मिल जाएगा जब ही हमने बोला था methane, methane का formula हमने क्या लिखा CH4 जब हमने methane का formula CH4 लिखा, आप देखिए यहाँ पे number of carbon atoms कितने है How many carbon atoms are there? Only one, एक ही carbon atom है और इस एक carbon atom के लिए यहाँ पे क्या आ गया? Myth, एक carbon atom है बाकी सारे के सारे यहाँ पे क्या है? Hydrogens चार hydrogen atoms है Four hydrogen atoms are there ठीक है, यहाँ पे ना carbon carbon double bond है, ना carbon carbon triple bond है क्योंकि और कोई carbon तो है ही नहीं तो इसलिए इसको alkane की काटेगरी में डालते हुए यहाँ पे क्या आ गया? यह बन गया हमारा methane आया समझ में किस तरह से नाम आया? इसी तरह से अगर हमारे दो carbon atoms हो इत, तीन के लिए प्रॉप, फोर carbon atoms के लिए ब्यूट, फाइव के लिए pent, six के लिए hegs, seven के लिए hept, eight के लिए oct, nine के लिए non, ten के लिए deck, eleven के लिए unideck, twelve के लिए dodeck and four तो ये जो word root है ये बहुत ही ज़ादा ज़रूरी है एक बार से recall करेंगे number of carbon atoms के recording आप लोगोंने word root देना है in the IUPAC nomenclature one के लिए myth, two के लिए it, three prop, four but, five pent, six hegs, seven hept, eight oct, nine non, ten deck, eleven unideck, twelve dodeck और ये करते करते जो आपका word root है वो पूरा हो जाता है और यहां से आप लोग जो simple हमारे hydrocarbons है simple alkane, alkene और alkane का जो nomenclature है आप असानी से समझ पाएंगे कैसे? जैसे कि अगर हम लोग बोलतें अभी propane prop बोला, prop का मतलब कितने carbon? तीन one, two, three इन का मतलब carbon, carbon में क्या है? single bond, सभी carbons की single bond करती अब जो remaining positions है वहाँ पर क्या आ जाएंगे? hydrogen atoms तो आपका formula क्या बन गया? इसका molecular formula क्या बन गया? C3, 3 carbon और hydrogen कितने हैं? one, two, three, four, five, six, seven, eight hydrogen कितने हो गए? eight इसी तरह से आप लोग, मतलब इसके similar manner में अगर हम लोग को इथेन भी लिखना हो तभी आपको समझ में आ जाएगा इथेन अब आप ही बताएं, इथे के अग और यहाँ पर कितने carbon आ गए? दो carbon atoms, N के लिए carbon, carbon single bond और जो remaining positions हैं, वहाँ पर क्या आ जाते हैं हमारे hydrogen formula क्या बन गए? इसका C2, दो carbon, C2, one, two, three, four, five, six C2H, six, six क्या हो गए हमारे hydrogen अब ध्यान से देखो, यहाँ से यह देखो, इथेन और प्रोपेन दोनों ही क्या है? अलकेन, इथेन और प्रोपेन दोनों ही क्या है? अलकेन और अलकेन का general formula रहता है Cn, H2n, plus two, के आपके पास जितने भी carbons हैं उस carbon का अगर आप double करके दो add कर देंगे, उतने hydrogen होंगे अलकेन में, मतलब क्या है? अब जैसे यह हमने इथेन लिखा इथेन का formula क्या है? C2, H6 अब देखो, यहाँ पे N, N क्या है वहाँ पे? What is N here? N is number of carbon, यहाँ पे number of carbon कितना है? 2, अब आपने 2 का double करके 2 add कर देना है 4 प्लस 2 क्या आगया? 6 और 6 इसमें क्या है? Hydrogens, Hydrogens क्या होंगे? 2 N प्लस 2 So this is the general formula of alkane Interesting लगा आज का वीडियो? अगर वीडियो इंट्रस्टिंग लगा है अब चाहते हैं मैं कल आपके लिए instantly जो है वीडियो ले आऊ तो मुझे इस वीडियो इस पर जादा से जादा likes मिल जाने चाहिए Comments में आप लोगोंने मुझे जरूर बताना है कि आपको ऐसी series चाहिए और literally आपको यह अच्छा लगा तो immediately आपके लिए जो अगला वीडियो है वो भी आजाएगा तब तक इसे enjoy कीजी अपना दिमाग लगाए थोड़ा और तो चलिए अभी हम लोग बात करेंगे functional groups के बारे में यह functional groups क्या है functional group हमारे पास ऐसा कोई भी atom हो सकता है यह group of atom हो सकता है जो कि किसी भी carbon compound या कह लिजिए organic compound की जो properties है खास तोर पर उसकी chemical properties को determine करता है for example जैसे कि अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया that different number of carbons के लिए हमारे पास कुछ word root रहता है जैसे कि 1 के लिए हम लोग use करते है myth 2 के लिए हम लोग use करते है it 3 के लिए करेंगे and so on यह इस तरह का वैंने आपको word root बताया है for number of carbon atoms मालो हम लोगोंने 2 carbon atoms को लेकर चलो पड़े we are taking 2 carbon atoms 1 and 2 इन में है single bond ठीक है अब देखो यह चीज़ हो सकती है जो rest of the positions है जो rest of the positions है carbon की वहाँ पे है सभी के सभी hydrogens वहाँ पे क्या है सभी के सभी hydrogens अब यहाँ पे सभी के सभी hydrogens आ गए है carbon carbon में single bond है यह क्या बन गया हमारे पास alkene यह क्या बन गया हमारे पास alkene बन गया अब देखो मालो कि यहाँ पे जो एक hydrogen atom है इस एक hydrogen atom को replace करते अगर हम लोग जो बाकी चीज़ है सारी as it is दो carbon atoms as it is इसके 5 hydrogens as it is लेकिन यह वगद जो hydrogen है इसकी जगह पे कुछ और आ जाए ह ह की जगह पे मालो यहाँ पे आ गया OH तो पहले जो अलकें था दो carbon वाला इत एन अब उसमें एक hydrogen को कौन रिप्लेस कर चुका है OH अब यह carbon हमारे पास दो ही है इत दो carbon के लिए क्या यूज करेंगे इत carbon carbon में single bond ही है लेकिन यहां पे क्या लग गया है OH H को हटा कर क्या आ गया OH जब ही OH आ जाए तो ऐसे ग्रुप को हम लोग बोलेंगे alcoholic group तो मतलब यह हमारे पास alcohol बन गए नोर्मेंट लेचर भी आपको सिखा रही हूं थूरा डीटेल में लेकिन अभी functional group का पहले मीनिक समझ लो पहले यहां पे H था बुसकी जगा पे क्या आ गया OH तो मतलब अभी क्या हुआ कि जो पहले alkane था अब वो alkane नहीं है H के बदल जाने से वो क्या हो गया alcohol यहां पे हमने कुछ नहीं करा H की जगा पे क्या आ गया OH अब जब यहां पे एक group of atom जो है वो change हो चुका है H की जगा OH आ चुका है तो obviously यह जो उपर वाला compound है जो हमारा alkane है इसकी properties alcohol की properties के साथ match करने वाली तो नहीं है इसका मतलब यह जो properties है किस पे depend कर रही है यह जो group of atom यहां पे attach हो चुका है तो वही है हमारे पास that functional group क्या है functional group is an atom यह कोई एक atom हो सकता है और group of atoms यहां से वो group of atoms हो सकता है which largely determines the properties of organic compounds particularly the chemical properties यह meaning है इसका अभी question ही है कि हमारे पास functional group कौन कौन से है जैसे यहां पे मैंने OH बोला तो मैंने बता दिया यह alcohol है क्या इस तरह है कि हमारे पास और functional groups भी है so the answer is yes हमारे पास बहुत सारे functional groups है जिसमें से मैं आपको कुछ important ones जो है वो बताने वाली हूँ तो आप लोगों को क्या देखना है कि functional group क्या है functional group को मैं FG लिख रही just short form में time save करने के लिए functional group क्या है वो किस family से belong करता है और उसकी example क्या है यह तीन चीजों से आपको functional group के बारे में और clarity आजाए कि जैसे जो मैंने सबसे पहले आपको बताया कि अगर लगा हो dash OH dash का मतलब यह bond है जो carbon से जुड़ा हुआ है dash OH यह है alcohol family example एक carbon के साथ OH लगा हो rest of the position पे कुछ भी हो सकता है there could be hydrogen there could be other carbon ऐसा कुछ भी लेकिन carbon के साथ OH ज़रूर जुडा होना चाहिए अगर carbon के साथ इस तरह है इसे चली हाइलाइट कर लेते हैं अगर OH जुडा है तो वो क्या हो गया हमारा alcohol यह चीज़ याद रखना अब second functional group देखेंगे इसी तरह ऐसे dash COOH याँ हम लोग इसको बोले dash C double bond O dash OH यह class 10 वालों ने भी पढ़ा होगा अपने acid basis and salts में जब यह आपको acids वाला पूरा चाप्टर था organic inorganic acids बताते हैं तो यह चीज जिसमें COOH लगा हो COOH को अगर हमें open करके लिखना हो bonds के साथ चोग करना हो तो it is carbon double bond oxygen dash OH यह है हमारा carboxylic acid group this is carboxylic acid group अब बड़ी common example दे रही हूँ चाहे हूँ बच्चा 10th का 11th का है 12th का है सबके लिए अब जभी आप लोग acid basis और वाला चैप्टर कर रहे हो 10th और वाला कर रहे हैं 11 12 करके आचुके हैं आपको बहुत सारी examples दी जाते हैं आपको बहुत common example याद होगी that ant's string में कौन सा acid present रहता है सबसे बहुत मुझे comment box में में मताओं मुझे देखूं भी कितने बच्चों को पता है कि ant's string में कौन सा acid present रहता है ant's string में present रहता है yes methanoic acid or it is called as formic acid अब यह चीज़ आपको याद आई होगा बहुत जादा familiar feel करोगे carboxylic acid के साथ अब यह mythanoic acid का formula क्या है myth मतलब कितने carbon एक carbon एक carbon जिसके साथ क्या लगा है functional group क्या है OOH OOH होना चाहिए एक carbon और यहाँ पर क्या आगया H H COOH मतलब अगर हम simple लिख लें H COOH यह COOH आगया न यह COOH जिस भी group में मतलब कि जो यह COOH है जब यह present रहता है तो ऐसे functional group को हम लोग बोलते हैं carboxylic acid group example मैंने आपको दे दिया H dash C double bond OOH इसी तरह से आपने acetic acid पढ़ा होगा acetic acid is ethanoic acid याद आ रहा है class time से अभी सब चीज़े पढ़ चुके हो ethanoic acid इत मतलब दो carbon ठीक है अगर दो carbon हो carbon carbon में single bond यहाँ पे एक के साथ double bond OOH इस carbon की bonds को हम लोग hydrogen के साथ पूरा कर देंगे for this carbon अब यह आ गया ना COOH group COOH group तो जहाँ पे COOH involved रहे उसे हम लोग कहते है carboxylic acid group चलिए अब इसके लावा और कौन से groups हैं हमारे पास एक example को erase करें so that we can write next यहाँ मैंने आपको एक example दे दिया H COOH और जैनरली आप देख लो C double bond O dash OH हमें चाहिए बाकी दो साइट्स पे कुछ और हो सकता है हो सकता है यहाँ लंबी सी carbon chain हो हो सकता है यहाँ लंबी carbon chain हो हो सकता है यहाँ पी हमारे पास अब next aldehydes एक group family है हमारे पास for functional group that is aldehyde अब aldehyde में कह रहता है C double bond OH और इसको लिखते हैं dash CHO जिस भी किसी organic compound में CHO लगा है CH double bond OH उसे कहते हैं aldehyde जैसे carbon है इसके साथ double bond OH और H लग गया यहाँ पे carbon हो सकते हैं carbon की further valency hydrogen ने पूरी कर दी तो ऐसा कोई भी organic compound जिसमें carbon double bond oxygen और hydrogen है यह particular group आ गया उसे हम लोग बोलते हैं aldehyde group वो aldehyde family से belong करता है अब इसी तरह से हमारे पास रहता है ketone group इसी तरह से हमारे पास क्या रहते हैं ketones ketones क्या होते हैं हमारे पास carbon double bond oxygen और दोनों sites पे other carbon groups होने चाहिए यहाँ पे भी carbon की chain होनी चाहिए और यहाँ पे भी carbon की chain होनी चाहिए तो उसे हम लोग बोलेंगे ketone ये साइट्स पे hydrogen allow नहीं करता क्योंकि अगर मान लो यहां पे hydrogen आ गया तो यह तो फिर से CHO बन गया ना इसके जैसा तो फिर से Rd हाइड हो जाएगा तो किटोन होने के लिए दोनों साइट्स पे जो carbon है उसकी chains चाहिए चाहिए दोनों साइट्स पे एक एक carbon हो दो-दो carbon हो ज और यह हमारे पास इधर भी CH3 आ गया इधर भी CH3 आ गया लेकिन सेंट्र में क्या है C double bond हो तो जहां C double bond आ गया दोनों साइट्स पे carbon chain है तो वो बन जाता है हमारा की tone और यह जो formula मैंने लिखा है CH3 C double bond हो CH3 this is the formula for acetone मैं जान पूछ के थोड़ा धीरे धीरे बतारी हूं so that की जो चीजें हैं वो आपके दिमाग में fix हो जाए तो देखिए अभी आपको चार functional groups बता चल गए वीडियो को pause करके इसको note कर लीजे फिर मैं आपको functional group एक और बहुत important functional group है उसके बारे में बजाते को इसके बाद हम oxygen है दोनों साइट से bond बना रहा है center में oxygen है इधर भी हमें carbon chain चाहिए और इधर भी हमें carbon chain ही चाहिए for example मालो कि यह आपके पास oxygen है oxygen can make two bonds oxygen दो bonds बना सकते हैं इधर भी carbon लगा हुआ है इधर भी carbon लगा हुआ है इन carbon की valences को कौन पूरे कर रहे हैं hydrogen अगर दो carbon atoms via oxygen जुड़े हुए है single single bond के साथ तो ऐसी family को हम लोग बोलते हैं ether ऐसी family को हम लोग क्या बोलेंगे ether देन इसके बाद हमारे पास आ जाते हैं esters फिर हमारे पास क्या जाते हैं ester अब यह ester क्या होता है ester is c double bond o dash o r और इधर भी कोई carbon chain ही चाहिए इधर भी क्या चाहिए कोई carbon chain यहाँ पर r क्या represent कर रहा है r is representing the alkyl group यह भी बहुत important चीज़ है बस कुछ ही समा में बता रही हूँ कि alkyl group क्या होता है तो अगर हमारे पास ester चाहिए तो ester होने के लिए क्या लगेगा carbon double bond oxygen और साथ में o r जैसे हमारे पास acid में था न acid क्या था c double bond o dash o h यहाँ पर o h था यहाँ पर o r है तो अगर r आ जाए तो वो क्या है ester example के तोर पर carbon double bond oxygen o ch3 और इधर भी carbon है जिसकी bonds को कौन complete कर रहे है hydrogen मतलब c double bond o मतलब यह वाली चीज़ वही है carbon double bond oxygen और यह oxygen r का मतलब कि कोई carbon की chain चल रहे है यहाँ पर हमारे पास एक carbon की chain में जा आ गया ch3 और इधर भी हमें carbon chain ही चाहिए मतलब oxygen के इस side पर भी हमारे पास क्या चाहिए carbon chain चाहे एक ही carbon क्यों ना हो और इधर भी हमें क्या चाहिए कार्बन जिसे हम लोग आर के साथ रेप्रेजेंट कर रहे हैं तो अगर यह चीज हो आर सी ओ ओ ओ आर जाफिर हम इसको बहुत प्रिसाइजली बोले आर डैश सी डाबल बॉन्ड ओ ओ ओ ओ आर ठीक है है यह दोनों कार्बन चेंज ह लेकिन यहां आर डैश और इसटे लिखा है क्योंकि यह बराबर हो भी सकते हैं और यह बराबर नहीं भी हो सकते हैं यहां एक कार्बन की चेंज हो यहां तीन कार्बन की चेंज हो यहां एक कार्बन की चेंज हो तो यह जो यहां पर नबर आफ कार्बन आटम्स है वो वेरी कर सकते हैं इसलिए R और R डाश लिखा है यह equal हो भी सकने हैं यह equal नहीं भी हो सकने हैं तो यह हमारा बन गया Aster Group तो हमारे पास जो main families है functional groups में वो क्या है alcohols, adhydes, ketones, carboxylic acids, ethers and asters बहुत important है अब इसका nomenclature कैसे रहेगा किस तरहे से हम उन compounds के नाम लिखेंगे जिनमें यह functional groups जो हैं वो मिले हुए यह सभी जानकारी बहुत ही जादा important होने वाली है लेकिन आज पहले इतना ही और इसके बाद जो है हम लोग इसकी जो अगली वीडियो पर आपको बताने वाली हूं इनका nomenclature कर दो